तो यहाँ पर दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने पोको के x5 Pro mobile phone में ऐप्स को कैसे हाइड एंड अनहाइड कर सकते हो। कंप्लीट वीडियो एंड तक देखिएगा, यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपने यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है फ़ोन की। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, सॉरी आप ऊपर जाइए, यहाँ पर सर्च बॉक्स में टाइप कर दीजिए हाइड ऐप्स, ठीक है। हाइड ऐप्स के पर क्लिक करोगे, फिर ये टाइप करोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा थर्ड नंबर पर हिडन ऐप्स का। तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। जब आप यहाँ पर पहली बार आओगे तो आपके पास यहाँ पर पासवर्ड सेट करने का भी ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पर आपने पासवर्ड सेट कर लेना है। पासवर्ड सेट करने के बाद जो भी आपको ऐप को हाइड करना है सिंपली से आप उसको ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद दोस्तों वो ऐप जो होगा वो हाइड हो जाएगा। आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसे मैंने इनको हाइड कर दिया अभी। इनको दोस्तों ओपन कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान के चलिए आपने ऐप तो हाइड कर दिए, लेकिन अगर आपने ये ऐप्स को देखना है तो आप क्या करोगे, उसके लिए दोस्तों आपको जाना पड़ेगा यहाँ पर बैक में, एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐसे स्वाइप करने का, ठीक है। तो आप एक बार स्वाइप करना तो आपके सभी के सभी ऐप्स यहाँ पर आ जाएंगे। अगर दोस्तों ये आपके काम नहीं कर रहा तो आप क्या करेंगे, सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जेस्चर पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर स्टार्ट कर देना है, ठीक है। तो आपका ये जो जेस्चर है काम करने लग जाएगा। तो अगर आपने इनको वापस से गैलरी में लाना तो आप इसे बंद कर दीजिएगा, तो ईजिली ये जो ऐप्स हैं सभी के सभी वापस से वहाँ पर ही चले जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप ऐप्स को हाइड एंड अनहाइड कर सकते हो अपने पोको के किसी भी डिवाइस में। तो thanks for watching this video guys.